तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि किस तरह हम दो एलिमेंट्स जो हार्मोनिक प्रोग्रेशन में मौजूद हैं, उनके दरमियान जो HARMONIC MEAN आएगा वो किस तरह फाइंड होगा, वो भी हम डिस्कस करने वाले हैं। तो क्या होगा कि लेट सपोज हम सपोज कर लें कि लेट कंसिडर कि N consider a harmonic progression, कि हमने हार्मोनिक प्रोग्रेशन कंसिडर कर ली जो कि एच पी है, वो क्या है कि हमारे पास ए, एच और बी उसके अंदर ही तीन एलिमेंट्स है। तो ये हमारी हार्मोनिक प्रोग्रेशन है जो कि हमने कंसिडर की है। अगर ये हार्मोनिक प्रोग्रेशन है ए एच बी, याद रहे मैंने कहा था ये रेसिप्रोकल होते हैं अर्थमेटिक प्रोग्रेशन के, तो अगर ये हार्मोनिक प्रोग्रेशन है तो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन क्या बन जाएगी, वो हो जाएगी, ये देखिए एच पी हार्मोनिक प्रोग्रेशन, ये अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, वो हो जाएगा इसके reciprocal one upon A, one upon H और वन अपॉन बी, हमें ये मिल जाएगा, क्योंकि अगर वो HARMONIC MEAN है, हार्मोनिक प्रोग्रेशन है तो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन हो जाएगी। अभी हम क्या फाइंड करेंगे, HARMONIC MEAN। तो HARMONIC MEAN फाइंड करने के लिए हम अर्थमेटिक मीन का ही मेथड यूज़ करेंगे। क्या होगा कि लेट सपोज हम इस इक्वेशन में से अर्थमेटिक मीन फाइंड करें, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन का, इस अर्थमेटिक प्रोग्रेशन का हम क्या कर रहे हैं, अर्थमेटिक मीन फाइंड करने वाले हैं। तो जो अर्थमेटिक मीन होता है वो क्या होता है, A plus B upon two, ये उसका जनरल फॉर्मूला है कि first term divide plus last term divided by two, और वो अर्थमेटिक मीन होगा, जो कि इस केस में क्या होगा कि अर्थमेटिक मीन की जगह पे है वन अपॉन एच, जो कि इसका अर्थ, इन दोनों का अर्थमेटिक मीन है, और ए जो फर्स्ट टर्म है वो क्या है, वन अपॉन ए, और बी क्या है, वन अपॉन बी जो कि लास्ट टर्म है, अपॉन टू। अगर इनको हम सॉल्व करें तो क्या हो जाएगा, one upon H equals to, ऊपर जो एलसीएम होगी ए और बी की होगी ए बी, ए का टेबल ए पे वन टाइम्स बचेगा बी, बी वन ज़ा बी, बी बी से कैंसिल, ए वन ज़ा ए, और अपॉन में टू तो है ये। अच्छा, तो अगर इसको हम फर्दर सॉल्व करें तो ये हो जाएगा one upon H is equals to B plus A को मैं लिख देता हूँ A plus B upon two A B. ये किस तरह हुआ, ये सिंपल है, B plus A upon A B divided by two था तो डिवाइडेड बाय टू। तो अगले स्टेप में हम क्या करेंगे, डिवाइड को करेंगे मल्टीप्लाई में चेंज, तो ये हो जाएगा रेसिप्रोकल, टू इससे मल्टीप्लाई हो गया तो हो गया टू ए बी। तो हमने यहाँ तक फाइंड कर लिया कि इनका अर्थमेटिक मीन ये है A plus B upon two A B, but हमें अर्थमेटिक मीन नहीं फाइंड करना, हमें HARMONIC MEAN फाइंड करना है, एच जो है बीच में, तो इन दोनों को हम रेसिप्रोकल कर देंगे तो ये हो जाएगा एच बाय वन, ये हो जाएगा two A B upon A plus B. तो ये आपका जनरल फॉर्मूला है किसी भी दो एलिमेंट्स के दरमियान HARMONIC MEAN फाइंड करने के लिए। तो यहाँ पे अपॉन में वन लिखने की ज़रूरत तो है नहीं, तो ये two A B upon A plus B क्या है, ये जस्ट हम इस तरीके से हम HARMONIC MEAN फाइंड कर सकते हैं किसी भी दो एलिमेंट्स के दरमियान जो कि हार्मोनिक प्रोग्रेशन में मौजूद हों। तो अगर दो एलिमेंट्स ए और बी HARMONIC MEAN में प्रोग्रेस, हार्मोनिक प्रोग्रेशन में मौजूद हैं, जो एच होगा इनका HARMONIC MEAN वो इस तरीके से फाइंड आउट होगा, उसका फॉर्मूला ये रहेगा।
ठीक है? तो अगर ये तो हमारे पास तब की बात थी जब एक HARMONIC MEAN हो, अगर हमारे पास एक से ज़्यादा HARMONIC MEAN हो तो क्या होगा? तो वो और कुछ नहीं, उसको हम जनरली लिखेंगे one upon H one, one upon H two, one upon H three up to so on, और ये हो जाएगा ए, फिर क्या हो जाएगा one upon H N minus one B. अच्छा, ये वन से ही शुरू होगा और एन माइनस वन तक जाएगा। एन माइनस वन तक क्यों? क्योंकि जो भी नंबर ऑफ टर्म्स हैं उससे एक कम, या एक टू, तो उससे कितने कम? उससे दो कम। उससे दो कम क्यों होने वाले हैं? सिंपल सी बात है, फर्स्ट हमारा ए है, लास्ट हमारा बी है, तो उनसे दो ही, क्योंकि दो एलिमेंट तो इसमें आ गए। तो अगर लेट सपोज एट एलिमेंट्स होते तो ये सिक्स हो जाता, एट माइनस टू सिक्स। तो कुछ भी है वो हमारा इस तरह हार्मोनिक प्रोग्रेशन आएगा। उसको फाइंड कैसे करेंगे हम? उसको हम जनरल इस तरह करेंगे कि जस्ट उसको हम ए प्लस डी के फॉर्मूले से करेंगे कि एच वन क्या होगा, A plus D, H two क्या होगा, A plus two D, A plus three D. तो इसके लिए आसान हो जाएगा, बट किसी भी दो एलिमेंट्स के दरमियान HARMONIC MEAN फाइंड करना, उसका मेथड सिंपल ये होगा। अगर ज़्यादा है तो हम उसको इस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। चलें इसका एक एग्जाम्पल करते हैं, उसके बाद और कंडीशंस को डिस्कस करते हैं। सो एग्जाम्पल है इसका, अगर हम HARMONIC MEAN फाइंड करना चाहते हैं तो HARMONIC MEAN क्या होता है? वो होता है two A B upon A plus B. तो टू ए बी, टू ए की वैल्यू क्या है हमारे पास थ्री, बी की value seven upon three plus seven, तो हो गया ऊपर टू थ्री ज़ा सिक्स, सिक्स सेवन ज़ा फोर्टी टू अपॉन में टेन, तो ये हो गया क्या ट्वेंटी वन अपॉन फाइव। तो अगर हमारे पास ये दो एलिमेंट्स हैं जिनके दरमियान ये जो कि हार्मोनिक प्रोग्रेशन में है, तो इनके दरमियान जो अर्थमेटिक सॉरी HARMONIC MEAN आना है उसकी वैल्यू है ट्वेंटी वन अपॉन फाइव। तो किसी भी दो एलिमेंट्स के दरमियान HARMONIC MEAN इस तरह फाइंड कर सकते हैं हम। अगर हमें एक से ज़्यादा HARMONIC MEAN फाइंड करने हो तो क्या होगा, तो उसका तरीका क्या होगा, उसको एग्जांपल ले लेते हैं। जैसे हमने सबसे पहले डिस्कस किया था कि उसको हम जस्ट ए प्लस डी के फॉर्मूले से ही फाइंड कर लेंगे, उसको हमें ज़्यादा कंफ्यूज करने की ज़रूरत नहीं है। अच्छा, तो सवाल है find three HARMONIC MEANS between the one upon five and one upon seventeen. तो find three HARMONIC MEANS between कौन कौन सी वैल्यूज हैं, one upon five and one upon seventeen. अब हमें क्या करना होगा कि हम सबसे पहले हम लिख लेते हैं कि कंसिडर जो हार्मोनिक प्रोग्रेशन है वो है simple one upon five, वन अपॉन एच वन में लिख लेता हूँ just one upon H two one upon H three और वन अपॉन सेवनटीन क्योंकि उसने कहा है कि तीन HARMONIC MEAN हमें इंसर्ट करने हैं इसके अंदर, वो हमने एच एम की जगह पे एच लिख दिया हमने। ठीक है तो अगर इसको हम अर्थमेटिक सीक्वेंस के टर्म्स में डिस्कस करें तो हमारे पास क्या हो जाएगा? ए इक्वल्स टू फाइव लास्ट में, नीचे वाला। अच्छा और बी क्या हो जाएगा? सेवनटीन मतलब कि लास्ट टर्म ठीक है तो हमने पढ़ा था कि a plus n minus one d ये एक जनरल फार्मूला है टी एन तो टी एन इस साइड लिखें, उस साइड फ़र्क नहीं पड़ता। ए हमारे पास फाइव है एन की वैल्यू देखें, मैं लास्ट टर्म उठा रहा हूँ last term one two three four five five terms हो गए। डी क्या है? कॉमन डिफरेंस जो कि मैं नहीं पता फाइंड करना है, और टी एन लास्ट टर्म इसका सेवनटीन है। तो ये हो जाएगा five minus four d equals to seventeen four d minus का ये हो जाएगा सेवनटीन और डी हो जाएगा क्या? माइनस फाइव देखें फाइव इधर जाके माइनस हो गया। इधर आएगा प्लस का twelve four d same d के आंसर आ गया क्या? ट्वेल्व अपॉन फोर तो ये हो जाएगा माइनस का थ्री तो कॉमन डिफरेंस आ गया क्या? थ्री अर्थमेटिक प्रोग्रेशन के हिसाब से। ठीक है तो हमें पता है कि एच वन और कुछ नहीं बल्कि ए प्लस डी है। एच टू क्या है? ए प्लस टू डी है। एच थ्री क्या है? ए प्लस थ्री डी है। तो डी हमें पता है ए हमें पता है। तो इस तरीके से हम क्या करेंगे कि एच वन का फॉर्मूला हम लिखेंगे कि ए प्लस डी तो ए की वैल्यू फाइव है और डी की वैल्यू क्या है हमें पता चल गई माइनस थ्री तो ये प्लस माइनस माइनस तो ये टू आ गया। एच टू की वैल्यू है a plus two d five plus minus three into two क्योंकि टू डी था। तो ये हो जाएगा माइनस का six minus one H three a plus three d five plus minus three into three क्योंकि थ्री डी है, ये हो गया माइनस नाइन और ये आ गया माइनस फोर तो एच वन हो गया टू एच टू हो गया माइनस वन एच थ्री हो गया माइनस फोर ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन क्या थी? वो थी सॉरी हार्मोनिक प्रोग्रेशन वो थी one upon five one upon H one H one क्या है? Two one upon H three H three क्या है? माइनस वन अच्छा और उसके बाद है एच सॉरी एच टू था माइनस वन एच थ्री क्या है? फोर नेगेटिव का, उसके बाद वन अपॉन सेवनटीन सवाल में कहीं मिस्टेक है हमारे पास। फाइव सेवनटीन अच्छा यहाँ पे ये मिस्टेक सबसे पहले प्लस फोर आएगा। Five minus one plus four होता है तो डी का भी आंसर प्लस में आएगा। तो ये प्लस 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 तो ये कितना हो गया? Five plus three eight five plus six eleven तो इसको कंफ्यूज ना हो, इस पर थ्री थ्री नाइन प्लस ये क्या हो गया? फोर्टीन अगला आ गया सेवनटीन तो प्रोग्रेशन क्या बन जाएगी? वन अपॉन एच वन तो एच वन क्या था? टू अभी एट आंसर है। अच्छा एच टू क्या है? इलेवन एच थ्री क्या है? फोर्टीन और एच थ्री सेवनटीन तो देखें डिफरेंस क्या आ रहा है? थ्री का। तो ये हमारे पास हार्मोनिक प्रोग्रेशन हम फाइंड कर सकते हैं जब हमें एक से ज़्यादा करनी हो। HARMONIC MEAN फाइंड कर सकते हैं जब एक से ज़्यादा करनी हो किसी भी दो एलिमेंट्स के दरमियान। तो इसका सिंपल सा मेथड ये है, अगर हम उसके लिए फॉर्मूला ड्राइव करने बैठे तो वो काफ़ी कॉम्प्लिकेट हो जाएगा। उससे अच्छा है कि हम जस्ट ए प्लस डी के मेथड से इसको सॉल्व करें। तो इस सवाल में थोड़ी बहुत गलतियाँ हुई थी बट मैथ का यही रूल है, कभी गलतियाँ होती हैं तो आपको उसको करेक्ट करना होता है।